राइपूर पुलिस ने शहर से गुम और चोरी हुए एक करोड की कीमत के साड़े चार सौ सेल फोन उनके मालिकों को लोटाए हैं मालिकों के हाथ में जब चोरी किये गए मॉबाइल उनके हाथ में पहुचे तो उनकी खुशिक आंदाजा नहीं रहा पुलिस ने बताया कि कई गुम सेल फोन दूसे राजियों में चलने की जानकारी मिली थी तब संबंदित व्यक्ति को फोन करके सेल फोन वापस भेजने को कहा गया कई लोगों ने पुलिस कारवाई होने का पता चलने पर खुदी सेल फोन वापस कर भी दिया कुरियर कर दिया पुलिस ने 2024 में अब तक 2 करोड 25 लाग के 1051 जो फोन थे जो चोरी हुए थे उनको लोटाने का दावा किया है तो एक तरीके से जो लगतार चोरियां होती है मोबाइल फोन की लाखों की मोबाइल फोन होते हैं जट से चोरी हो जाती है लेकिन राइपुर पुलिस ने अब चोरी हुए गुम हुए मोबाइल फोन के मालिकों को एक अच्छी खबर दी है उनके फोल उनको लोटा दिये गया है अनमोल तिवारी मेरे सहयोगी इस खबर पर मिसा जुड़ गया अनमोल का रुख कर रहे हैं अन बहुत अच्छी बात है और बहुत अच्छी खबर है और बहुत बड़ी खबर है क्योंकि देखिए कि किसी का मोबाइल गुम हो जाता है या चोरी हो जाती है तो बहुत कम चांसे सोते हैं मिलने के लेकिन देखिए यहां पर लाखों के करोडों के मोबाइल जो है वो पुल पुलिस ने बरामत किया है और वो कितनी की कीमत एक करोड़ रुपे की मोबाइल है आप समझे कि इसमें कई लाखों की मोबाइल थे आईफोन भी इसमें शामिल थे तो यह बहुत बड़ी सफलता मिली और भारत इसके पीछे का एक आपको और भी तर्थे बता दू कि पांच से मोबाइलों को जॉप्त किया गया मतलब अलग-अलग राज्यों में यह मोबाइल जो हैं चोरी होने के बाद चले गए लेकिन आई मियाई नमबर होता है मोबाइल में जिसके जरिए पुलिस ने मोबाइल को ट्रेस किया फिर लोकेशन का पता लगाया गया और जिसके पास चोरी की मोबाइल थी उन्हें समझाइज दी गई कि देखिए चोरी की मोबाइल है आप इसे कुरियर कर दीजिए क्योंकि फिर इससे दिक्कत हो जाएगा आपको तो जो भी जिन और कारपनाली जो होती है पुलिस की उसको भी जो है इससे पुष्टी मिलती है कि कितने बहीत सही तरीके से काम कर रही है पुलिस बहुत शुक्रिया आपका इस तमाम जानकारी के लिए